हेलो हाय नमस्कार सत श्री अकाल। सो कैसे हैं आप लोग, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। सो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ इंग्लिश ग्रामर का एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है modals. सो चलिए बिना किसी देर के इस टॉपिक को शुरू करते हैं। उससे पहले मैं बस आपसे इतना ही बोलना चाहूँगी कि अभी के अभी इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि तभी जो यूट्यूब है वो इस वीडियो को बहुत सारे लोगों को रिकमेंड करेगा। एंड चीज़ों की वैल्यू तभी रहती है जब वो हमें टाइम पर मिलती है, इसलिए प्लीज़ अभी के अभी लाइक और सब्सक्राइब कर देना और हाँ अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर देना ताकि उनकी भी थोड़ी हेल्प हो जाए। सो चलिए बिना किसी देर के इस वीडियो को शुरू करते हैं। Without any further delay let's get started. तो अब modals या फिर मॉडल वर्ब क्या होते हैं? तो देखो, जैसा कि हमने पढ़ा था कि एक एक्शन वर्ब होता है जिन्हें मेन वर्ब भी कहा जाता है, एंड दूसरे होते हैं हेल्पिंग वर्ब जो कि मेन वर्ब की हेल्प करते हैं, जैसे कि is am are was were. वैसे ही मॉडल वर्ब्स होते हैं। अब जो मॉडल वर्ब्स होते हैं उन्हें मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब कहा जाता है, जिन्हें हम मेन वर्ब के साथ यूज़ करते हैं ताकि हम किसी पॉसिबिलिटी के बारे में, किसी के एबिलिटी के बारे में, किसी परमिशन के बारे में या नेसेसिटी के बारे में वगैरह इन सब के बारे में बता सकें। जैसे कि for example you must leave, तो यहाँ पर ये जो मस्ट है ये एक मॉडल वर्ब है जो कि ये इंडिकेट कर रहा है कि ये बहुत ही ज़्यादा नेसेसरी है, ज़रूरत है जो सब्जेक्ट है यू उसके लिए कि वो अभी यहाँ से चला जाए। तो ये है कुछ मॉडल वर्ब्स जिन्हें हम यूज़ करते हैं, जैसे कि कैन हो गया, कुड हो गया, may, might, should, must, ought to, has to, have to या had to, need, would, will, shall. तो चलिए अब इन सब के बारे में एक एक करके पढ़ते हैं कि इन सब का यूज़ हम कब करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कैन के बारे में। तो कैन का यूज़ हम कब करते हैं? जब हम किसी के कैपेबिलिटी या एबिलिटी के बारे में बात करते हैं, यानी किसी के काबिलियत या क्षमता के बारे में, यानी कि उसकी ताकत के बारे में बात करते हैं। जैसे कि for example I can speak English. तो ये जो सेंटेंस है यहाँ पर कैपेबिलिटी के बारे में बात हो रही है कि मैं इंग्लिश बोल सकती हूँ। एक और example, he can stay awake for two days. तो यहाँ पर उसकी एबिलिटी के बारे में बात हो रही है, उसकी क्षमता के बारे में, उसकी ताकत के बारे में बात हो रही है कि वो दो दिनों तक बिना सोए रह सकता है। इसके अलावा हम कैन का इस्तेमाल परमिशन के लिए भी करते हैं, जैसे कि for example can I go to the market. तो यहाँ पर हम परमिशन मांग रहे हैं कि क्या मैं मार्केट जा सकता हूँ या जा सकती हूँ। तो कैन का इस्तेमाल हम कब करते हैं? जब हम कैपेबिलिटी, एबिलिटी के बारे में बात करते हैं या फिर परमिशन मांगते हैं। नेक्स्ट है अपना कुड. कुड जो है वो कैन का पास्ट टेंस होता है। तो कुड का इस्तेमाल हम कब करते हैं? जब हम पास्ट की कोई एबिलिटी के बारे में बात कर रहे होते हैं, यानी पास्ट की कोई बात जब हम आज बता रहे होते हैं तब हम कुड का इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि for example he could run very fast in his youth. तो यहाँ पर हमने उसके पास्ट की एबिलिटी के बारे में बात करी है और क्योंकि ये बात हम आज बता रहे हैं इसलिए हमने कुड का इस्तेमाल किया है। दूसरा कि जब हम पॉसिबिलिटी के बारे में बात कर रहे होते हैं, यानी प्रेजेंट टेंस में संभावना दिखाने के लिए हम कुड का इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि for example if we had money we could have bought a house, यानी अगर हमारे पास पैसे होते तो हमने घर खरीद लिया होता।
तो यहाँ पर हम प्रेजेंट टेंस में संभावना दिखा रहे हैं, पॉसिबिलिटी दिखा रहे हैं, इसलिए हमने कुड का इस्तेमाल किया है। तीसरा कि हम कुड का इस्तेमाल तब भी करते हैं जब हम किसी से किसी चीज़ के बारे में पोलाइटली रिक्वेस्ट कर रहे होते हैं। जैसे कि for example, could you wait for him, यानी क्या तुम उसके लिए वेट करोगे। नेक्स्ट जो वर्ड है वो है मे। तो मे का इस्तेमाल हम कब करते हैं? जब हम किसी से परमिशन मांग रहे होते हैं। परमिशन इन द सेंस जब हम फॉर्मली किसी से परमिशन मांग रहे होते हैं या किसी फॉर्मेलिटी के बारे में बात करते हैं, तब हम मे का इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि for example, may I come in ma'am, तो यहाँ पर हम फॉर्मली बात कर रहे हैं कि क्या मैं अंदर आ सकती हूँ मैम, तो इसलिए हमने मे का इस्तेमाल किया है। सो मे का इस्तेमाल हम फॉर्मल तरीके से परमिशन मांगने के लिए करते हैं फॉर्मल जगहों पर, जैसे स्कूल्स में, ऑफिस में, एट्सेट्रा। ठीक है। दूसरा कि मे का इस्तेमाल हम किसी पॉसिबिलिटी के बारे में बताने के लिए करते हैं, यानी किसी संभावना के बारे में बताने के लिए करते हैं। जैसे कि for example, it may rain in the evening, तो आज शाम बारिश हो सकती है, यहाँ पर पॉसिबिलिटी है। तो जब हम किसी पॉसिबिलिटी के बारे में बता रहे होते हैं तब भी हम मे का इस्तेमाल करते हैं। तो इससे पहले हमने देखा था कि कुड का इस्तेमाल भी हम पॉसिबिलिटी के लिए करते हैं और मे का इस्तेमाल भी हम पॉसिबिलिटी के लिए करते हैं। तो अब आप कंफ्यूज हो जाओगे कि कब हम मे का इस्तेमाल करें, कब कुड का इस्तेमाल करें। तो देखो, जब संभावना ज़्यादा होती है, किसी चीज़ के होने की संभावना जब ज़्यादा होती है, पॉसिबिलिटी ज़्यादा होती है, तब हम कुड का इस्तेमाल करते हैं। और जब संभावना थोड़ी कम होती है या मीडियम होती है तब हम मे का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, जैसे कि हमने एग्जाम्पल से देखा था कि I could go with you, तो यहाँ पर मेरे जाने की संभावना ज़्यादा है। अब मे वाला एग्जाम्पल जैसे it may rain in the evening, तो आज शाम बारिश हो सकती है, तो बारिश होने की संभावना ज़्यादा नहीं है बट कम भी नहीं है, मीडियम है, इसलिए हमने मे का इस्तेमाल किया है। इसके अलावा हम मे का इस्तेमाल विशेष के लिए करते हैं, जैसे कि for example, may God bless you, may you live long. Next word है माइट। तो माइट जो है वो मे का पास्ट फॉर्म है। अब माइट का यूज़ हम इनफॉर्मल तरीके से किसी चीज़ के पॉसिबिलिटी के बारे में बताने के लिए करते हैं, यानी जब जो पॉसिबिलिटी है वो बहुत ही ज़्यादा कम है, किसी चीज़ के होने की संभावना बहुत ही ज़्यादा कम है, तब हम माइट का यूज़ करते हैं। तो हमने देखा था कि कुड का यूज़ हम तब करते हैं जब पॉसिबिलिटी बहुत ही ज़्यादा होती है, यानी किसी चीज़ के होने की संभावना बहुत ही ज़्यादा होती है। मे का यूज़ हम तब करते हैं जब संभावना जो है वो ज़्यादा भी नहीं होती, कम भी नहीं होती, यानी मीडियम होती है। और माइट का इस्तेमाल हम तब करते हैं जब पॉसिबिलिटी बहुत ही कम होती है और इनफॉर्मल तरीके से हम माइट का इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि for example, I might go with you, तो यहाँ पर मेरे जाने की संभावना बहुत ही ज़्यादा कम है, इसलिए माइट का यूज़ किया गया है। यानी मैं तुम्हारे साथ जा सकती हूँ, लेकिन ये जाने की जो संभावना है वो बहुत ही ज़्यादा कम है, पॉसिबिलिटी बहुत ही ज़्यादा कम है, इसलिए यहाँ पर माइट का यूज़ किया गया है। It might rain today, तो यहाँ पर बारिश होने की संभावना बहुत ही ज़्यादा कम है, इसलिए माइट का यूज़ किया गया है।
इसके अलावा हम माइट का इस्तेमाल किसी को सजेशन देने के लिए भी करते हैं, जैसे कि for example you might visit the garden. तो यहाँ पर हम उसको सजेस्ट कर रहे हैं गार्डन को विजिट करने के लिए। इसके अलावा हम माइट का इस्तेमाल तब भी करते हैं जब हम किसी चीज़ के बारे में गेस कर रहे होते हैं, जैसे कि for example that might be the new guard. तो यहाँ पर हम गेस कर रहे हैं कि शायद वो न्यू गार्ड हो सकता है, हम श्योर नहीं हैं। सो नेक्स्ट वर्ड है शुड। तो शुड का इस्तेमाल हम तब करते हैं जब हम किसी को एडवाइस दे रहे होते हैं, जैसे कि for example you should read this book, यानी तुम्हें ये किताब पढ़नी चाहिए। एक और example you should not go there, यानी तुम्हें वहाँ नहीं जाना चाहिए। तो हमने यहाँ पर एडवाइस देने का काम किया है, इसलिए यहाँ पर शुड का यूज़ किया गया है। इसके अलावा जब किसी चीज़ के होने की प्रोबेबिलिटी होती है, यानी हमें लगता है, तब हम शुड का इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि for example it should not cost more than that, यानी हम एक प्रोबेबिलिटी निकाल रहे हैं कि इसकी कीमत इससे ज़्यादा नहीं हो सकती। सो नेक्स्ट वर्ड है मस्ट। मस्ट का इस्तेमाल हम तब करते हैं जब हम किसी ऑब्लिगेशन यानी कर्तव्य के बारे में बात कर रहे होते हैं, किसी मोरल ड्यूटी के बारे में बात कर रहे होते हैं, या फिर किसी स्ट्रॉन्ग रिकमेंडेशन के बारे में बात कर रहे होते हैं, तब हम मस्ट का इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि for example the students must obey their teachers. तो यहाँ पर जो स्टूडेंट्स हैं उनकी मोरल ड्यूटी है कि वो अपने टीचर्स को ओबे करें, अपने टीचर्स की रिस्पेक्ट करें। एक और एग्जाम्पल जैसे कि you must follow the orders of your boss. तो यहाँ पर ये एक ऑब्लिगेशन है कि तुम्हें अपने बॉस के ऑर्डर्स को मानना ही पड़ेगा। एक और example we must not go before they come back. तो यहाँ पर ये एक स्ट्रॉन्ग रिकमेंडेशन है कि हमें वापस नहीं जाना चाहिए जब तक कि वो ना आए। मस्ट का इस्तेमाल हम तब भी करते हैं जब हम किसी स्पेकुलेशन यानी अनुमान के बारे में बात कर रहे होते हैं, किसी लॉजिकल सर्टेनिटी या फिर किसी चीज़ के होने की स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी के बारे में बात कर रहे होते हैं कि ये चीज़ पक्का ऐसी ही होनी चाहिए। जैसे कि for example the students must be in their classes at this time, यानी कि जो स्टूडेंट्स हैं वो इस वक्त अपने क्लासेस में ही होंगे, तो ये एक स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी है, इसलिए यहाँ पर हमने मस्ट का यूज़ किया है। एक और example he must have left by now, यानी कि वो अब तक चला गया होगा, तो यहाँ पर सर्टेनिटी जो है वो ज़्यादा है। सो नेक्स्ट वर्ड है ऑट टू। तो ऑट टू का इस्तेमाल हम फॉर्मल तरीके से करते हैं और जब हम आइडियल चीज़ों के बारे में बात कर रहे होते हैं, यानी कि कोई भी चीज़ आइडियली ऐसे तरीके से होनी चाहिए, जब हम ऐसी चीज़ों के बारे में बात कर रहे होते हैं तब हम ऑट टू का यूज़ करते हैं। जैसे कि for example you ought to practice for more than two hours a day if you want to clear the exam, यानी कि अगर तुम एग्ज़ाम क्लियर करना चाहते हो तो तुम्हें दिन के दो घंटे से ज़्यादा प्रैक्टिस करना ही पड़ेगा। तो ये यहाँ पर हमने आइडियल चीज़ के बारे में बात करी है कि आइडियल यही तरीका है कि अगर तुम एग्ज़ाम क्लियर करना चाहते हो तो तुम्हें दिन के दो घंटे से ज़्यादा प्रैक्टिस तो करना ही पड़ेगा।
सो, एक चीज़ का याद रखना कि मस्ट का इस्तेमाल हम तब करते हैं जब हमें कोई काम जो है वो करना ज़रूरी होता है, सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है कि हमें ये काम करना ही चाहिए, तब हम मस्ट का यूज़ करते हैं। ऑट टू का यूज़ हम तब करते हैं जब हम फॉर्मल तरीके से बात कर रहे होते हैं और किसी आइडियलिस्टिक चीज़ के बारे में बात कर रहे होते हैं, यानी किसी चीज़ के करने का तरीका ऐसा ही होना चाहिए, ऐसी चीज़ों के बारे में बात कर रहे होते हैं तब हम ऑट टू का यूज़ करते हैं। एंड उसके बाद हम शुड का यूज़ करते हैं जब हम अपना एडवाइस देते हैं और सामने वाले के ऊपर डिपेंड करता है कि वो उसको मानेगा या नहीं मानेगा। तो मस्ट यानी जो चीज़ हमें करना ही चाहिए, ऑट टू यानी फॉर्मल तरीके से जो कि आइडियल होता है, और शुड यानी कि वो सामने वाले पर डिपेंड करता है कि वो एडवाइस लेगा या नहीं लेगा, फॉलो करेगा या नहीं करेगा। तो ऐसे हम मस्ट, ऑट टू और शुड का इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट है हैज़ टू, हैव टू या हैड टू। तो हैज़ टू, हैव टू या हैड टू का इस्तेमाल हम तब करते हैं जब कोई चीज़ कंपलसरी होती है, यानी हमारी मजबूरी होती है कि हमें ये काम करना ही पड़ेगा, उसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं होता। तो हैज़ टू या हैव टू का इस्तेमाल हम प्रेजेंट टेंस के लिए करते हैं और हैड टू का इस्तेमाल हम पास्ट के लिए करते हैं। जैसे कि for example, I have to reach there by nine thirty P M, यानी साढ़े नौ बजे तक मुझे वहाँ पहुँचना ही होगा। You have to start working soon, यानी तुम्हें जल्द ही काम करना पड़ेगा। नेक्स्ट है अपना नीड। नीड का इस्तेमाल हम कब करते हैं? जब कोई ज़रूरत होता है, कोई रिक्वायरमेंट होता है, कोई नेसेसिटी होता है, तब हम नीड का इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि for example, you need not worry about work, यानी तुम्हें काम को लेकर चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। Need I talk to her, यानी मुझे उससे बात करने की ज़रूरत है। तो जब हम ज़रूरत के बारे में बात कर रहे होते हैं, किसी चीज़ के रिक्वायरमेंट के बारे में बात कर रहे होते हैं, तब हम नीड का इस्तेमाल करते हैं। सो नेक्स्ट वर्ड है वुड। तो वुड का इस्तेमाल हम तब करते हैं जब हम किसी से पोलाइटली रिक्वेस्ट कर रहे होते हैं, या फिर किसी पास्ट हैबिट्स के बारे में बात कर रहे होते हैं, या फिर किसी अनरियल सिचुएशन के बारे में बात कर रहे होते हैं, या फिर किसी ऑफर के बारे में बात कर रहे होते हैं, या फिर विश कर रहे होते हैं। जैसे कि for example, he would wake up early in the morning and go to work. तो यहाँ पर हम पास्ट हैबिट्स के बारे में बात कर रहे हैं। एक और example, would you get me a glass of water please. तो यहाँ पर हम पोलाइटली रिक्वेस्ट कर रहे हैं। एक और example, I would like to see the owner. तो यहाँ पर हम पोलाइटली रिक्वेस्ट कर रहे हैं। एक और example, I would buy a house if I won the lottery. तो ये एक अनरियल सिचुएशन है, यानी हम जब ऐसे ही हवा में बात कर रहे होते हैं कि अगर मैं लॉटरी जीत जाऊंगी तो मैं एक घर खरीदूंगी, तो ये एक अनरियल सिचुएशन है। I wish you would be here, तो ये एक विश है। एक और example, I would be happy to help you, तो यहाँ पर हम ऑफर कर रहे हैं। तो जब हम पोलाइटली रिक्वेस्ट करते हैं या ऑफर करते हैं या पास्ट हैबिट्स के बारे में बात कर रहे होते हैं या फिर अनरियल सिचुएशन के बारे में बात कर रहे होते हैं या फिर विश कर रहे होते हैं, तब हम वुड का इस्तेमाल करते हैं।
सो नेक्स्ट वर्ड है विल. तो विल का इस्तेमाल हम तब करते हैं जब हम फ्यूचर एक्शंस के बारे में बात करते हैं, जैसे कि for example the prime minister will hoist the flag. तो यहाँ पर हम फ्यूचर एक्शन के बारे में बात कर रहे हैं। सो बेसिकली हम विल का इस्तेमाल तब करते हैं जब हम फ्यूचर एक्शंस के बारे में बात कर रहे होते हैं। नेक्स्ट वर्ड है शैल। तो शैल का यूज़ भी हम फ्यूचर एक्शंस के लिए करते हैं, लेकिन इसमें जो सब्जेक्ट होता है वो फर्स्ट पर्सन होता है। जैसे कि for example I shall teach you to dance. तो ये एक फ्यूचर एक्शन वाला सेंटेंस है और इसमें जो सब्जेक्ट है आई, वो एक फर्स्ट पर्सन है। एक और example, we shall go to school tomorrow. तो ये भी फ्यूचर एक्शन वाला सेंटेंस है और इसमें जो सब्जेक्ट है वी, वो फर्स्ट पर्सन है। सो दैट्स ऑल, ये था हमारा चैप्टर का एक्सप्लेनेशन। आई होप सो आपको समझ में आ गया होगा। सो जाते जाते वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन करना मत भूलना। सो, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और नए चैप्टर के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, खुश रहिए। जय हिंद, जय भारत।